तो नमस्कार अदाब सस्रेकाल स्वागत है दोस्तों आप सभी का क्रिकेट लाइन गिरू चैनल में वर्ल्ल कप 2023 जो की इंडिया में होने वाला है उसके लिए सब ही 10 टीमों के नाम फाइनल हो गए हैं और इस टूनमेट में स्कॉटलेंड को हरा कर जगे बनाने वाली नीदर लैंड आखरी टीम बन चुकी है अपने धाकर प्रदर्शन से स्कॉटलेंड को हरा कर वर्ल्ल कप की टिकेट कटाने वाली नीदर लैंड की इस जीत में सबसे एहम योगदान रहा है बेस्दे लीडी का जिन्होंने पहले पाच विकेट चटकाए और फिर शतकीय पारी खेल आइसीसी वर्ल्ल कप कॉलिफायर के सूपर सिक्स के आठवे मैच में नीदर लैंड ने स्कॉटलेंड को चार विकेट से हराया है ऐसा पाचरवी बार होगा जब डश टीम आइसीसी के इस टॉर्नमेंट में एंट्री करेगी बही स्कॉटलेंड ने तो 9 विकेट के नुक्स चुकेट हासिल करते हैं और फिर 123 रंड की वर्ल्ल क्लास पारी खेलते हैं लेकिन ऐसा पहली बार नहीं हुआ है बेस देलीडी के पिता यानि की टिम डेलीडी ने 1996 में टीम के लिए ऐसा ही कारनामा किया था जिसके दम पर टीम पहली बार वर्ल्ल कप में पहुँचने में क चामदार प्रदर्शन किया था इसके बाद नीदरलैंड ने 2003, 2007 और 2011 में लगातार तीन बार कौलिफाई किया था पिछले दो वर्ल कप में वो जगे बनाने में सक्सेस्फुल नहीं हुए थे लेकिन क्या इस बार नीदरलैंड की टीम अक्टूबर और नमबर में होने वर् जो की सेमी फाइनल और फाइनल खेलती नजर आ सकती है जवाब जरूर दीजेगा